तो यार आज की इस वीडियो में हम सिर्वाइव करने वाले हैं पूरे के पूरे 100 डेज इन माइनकाफ्ट हार्ड कोर एजा हीरो ब्राइन मतलब कि इस वर्ड के हीरो ब्राइन हमोने वाले हैं और साथ ही जात मेरे पास होगी काफी ज़दा पावर्स और मेरे इसमें कोछ एंप जीर आने वाले हैं फस्ट मुझे 100 मॉब्स को मारना होगा ताकि मुझे मेरी पावर्स वापिस मिल पाए सेकंड मुझे मारना होगा इस वर्ड के सबसे खतरनाक बॉस को और लास्ट मैं हम जानने वाले है इस बैड डॉक के केज में और इसके अंदर आपको भी स्प्राइज मिलने वाला है और मुझे भी तो इस जानने के लिए वीडियो गन तक जरूर देखना और हाँ लाइक है मैं वन मतलब की मुझे सरफ आप से लाइक चाहिए तो जल्दी से लाइक कर दो और सिस्क्राइब भी पर वीडियो चिरू करने से वाले इस इस अगैन स्पॉंसर टाइम अगर तुम्हें इंग्लिश बोली में प्रिशानी होती है अपने इंग्लिश इंडिवर के लिए तयारी कर लेओ और अगर तुम अच्छे से इंग्लिश बोलना चाहते हो गुड न्यूस तो डाउटन आपके लिए लाया है इंग्लिश प्रिकिंग गोर्स जहां पर जाओ और स्कोर्स को बाय करो और एकदम बैस्ट कोर्स है और हां लिक डिस्क्रिप्शन में देर रखा है और देवन को मैं स्पॉन हुआ एक बडिया सी जगह पर और उसी के साथ साथ हमारी जर्णी भी शूरो चुकी थी फिर मैंने वही काम किया जो कि हर फ्लेयर करता है न फोड़ी देर बात स्टाट करेगे फिर मैंने वूड़ को लेक्ट करना शुरू किया डे वन से डे टू तक मैंने पहले तो वूड़ के टूल बनाए और उसके बाद थोड़ी स्टॉल्स के भी डे टू से डे थी तक मैंने सोचा कि चलो क्यों ना इस बड़े से आयलेंट को explore करते है और मैं कोई ऐसी जगह ढून रहा था जहां पर की मैं अपना base मना पाऊं और day 4 को मुझे वो जगह मिल चुकी थी जहां पर की मैं अपना base मनाने के सोच रहा था और पहले तो मैंने उसके लिए कुछ चीज़े collect की जैसे की woods, stones और बाकी चीज़े भी, फिर मैंने उसी दिन से अपने घर पर काम करना शुरू कर दिया and yes, day 7 तक हमारा घर भी बन कर तयार हो चुका था पर वो अलग बात है किसे घर तो बिलकु नहीं कह सकते क्योंकि आर ये डबबाई है, और अब हम day 7 तक आई गे थे, तो ये time था हमारी hero brand की first power को use करने का, मतलब कि अभी हमारे पास कोई OP वाली power आने वाली है इसलिए मैंने चेक किया कि क्या हमारे पास कोई power आई है and yes, हमारे पास आचुकी थी hero brand की drill और इससे mining करना बहुत easy है जैसे कि देखो, मैंने बस यहाँ पर single click किया है और देखो, यह कितना बड़ा हो चुका है और एक बार तुम देखो जरा कि कहां तक माइन हो चुका है और भाई यह tool काफी जदा OP है और अभी तो जब हम जटनी पर आगे बढ़ेगे तो देखना कि मेरे पास कैसी कैसी powers होगी हमारे पास यह tool आई चुका था इसलिए मैंने सोचा किया रहे best time है माइनिंग शुरू करने के लिए तो मैंने day 7 से day 10 तक माइनिंग की और मुझे इस माइनिंग के बीच काफे सारे iron मिले और भाई इस drill ने मेरी काफी help किया है क्योंकि जब भी मैं किसी cave में जाता था मैं बस इस ते use करता था और hole बहुत नीचे तक हो जाता था और मुझे ये भी पता चल जाता था कि लावा कहा है और अब हमारे पास iron आई चुके है तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं जल्दी से iron का armor और tools बना पा तो मैंने पहले तो जल्दी से iron की west और pants बनाई और साथ जात कुछ tools भी और फिर मैंने देखा कि क्या हमारे पस कोई powers आई है पर इस बार मुझे कुछ अजीब से मिला TNT पर वो TNT बाकि जो थोड़ा अजीब था और उसका color भी थोड़ा अजीब था और इसलिए मैंने सोचा कि चलो अब इससे कुछ mobs को मारते है मैं थोड़ी दूर गया और मेरी किसमत कावेदा बढ़िया थी जो मुझे पास महीं एक बहुत बड़ा village मिल चुका था और इससे अच्छी बात कोई होई नहीं सकती थी मैंने पहले तो जल्दी से उस village में एंटर किया और उसके बाद village के एकदम center में TNT रखा और उसे एगनेट कर दिया भाई ये तो पूरा village ही ले गया पर कैसे वैसे खेर छोड़ो मुझे का करना है मुझे तो अपने 40 kills मिल चुके है और भाई 40 kills और वो भी एक ही blast में तो day 12 से day 4 दिन तक मैं फिट से mining पर गया और अब day 15 शूट हो चुका था मैंने फिट से check किया कि क्या हमारे पास कोई नई powers आई है और यस हमारे पास थी पर यस ये एक arrow था पर इसका मैं क्या करूँ फैंक के मारना है कै किसी को And yes अब हमें पता चल चुका है कि इस arrow का हमें क्या करना है देखो जैसे कि मैंने इसे पकड़ा देखो मैं कितना बड़ा हो चुका हूँ तो हैर इस arrow की power यही है कि हम काफी ज़दा बड़े हो सकते है Ander Dragon से भी ज़दा बड़े Day 15 से Day 20 तक मैंने एक village को ढूंडा और मेरी किस्मत इस world मैं काफी ज़दा OP थी क्यूंकि मुझे वो village मिल चुका था और फिर मैंने वहाँ से अपने घर के लिए कुछ बड़े बड़े चीज़े collect की और villagers को मारा और बाकी कुछ mobs को भी Day 21 तक मेरा घर भी कुछ चट तक सुदर चुका था और मेरे kills भी 70 हो चुके थे और अब time था अपनी next power को use करने का Day 22 को मैंने चेक किया कि क्या हमारे पास कोई OP वाली नही power आई है And yes, हमारे पास थी एक spring और इसकी help से हम काफे ज़्यादा ऊपर तक jump कर सकते हैं और भाई ये तो कुछ भी नहीं है आगे आगे देखते जाओ कि क्या क्या powers मिलेगी पर ये spring भी काफे ज़्यादा OP थी और ये भी मेरी काफी help कर सकती थी jump करने में और तुम देख रहे हो देरे देरे हमारी सब भी powers हमें वापेस मिल रही है और जब तो मैं 100 mobs को मार दूँगा तब तो भाई तब भाही मत जाएगी और अब क्या बता हूँ यार अब बस रुके ने जा रहा मुझे किसी भी हड़ात में 100 mobs को मारना ही है और अपनी सबी पावर को collect करना है इसलिए T23 की रात को मैं अपने घर से बाहर निकला और mobs को मारने लगा क्योंकि देखो रात के ही टाइम पर सबसे जाथा mobs होते है और मैं यही सोच रहा हूँ कि इन लोगों का कुछ अच्छा नाम नहीं है mobs चलो हम इनका नाम करने करते है तो यह होगे मायंकाफ के गुंडे और सुबह तक मेरे टोटल किल्स हो चुके थे 98 बस बचे थे सिर्फ और सिर्फ 2 और साथ जाथ मुझे थोड़ा खाना भी चाहिए था क्योंकि मेरी ब्लैड और बाकी चीज़े खतम हो चुकी है इसलिए मैं वापस एक विलेज में गया और मुझे पास मही एक विलेज दिखाई दिया भाई क्या दे रहे लोग ट्रेडिंग में चलो देखते है भाई ये क्या दे रहा है और ये भी ओ भाई ये पागल विलेज रहे क्या बस भाई बहुत हो गया अब मुझे देखे ने जा रहा और ये सची काम को करने के बाद मेरे 100 किल्स भी कम्प्रीट हो चुके थे और साथ जाथ मेरी सब भी पावर्ज भी अन्लॉक हो चुकी थी और अब तो हम माइनकरफ के भगवान है क्योंकि एक बार देखो ज़रा मेरे पास क्या क्या पावर्ज है टेलीबोट, लाइटनिंग, फ्लाई और मेरी सूपर ओपी स्वार्ड और साथ जाथ टाइम कंट्रोलर भी तो भेले तयार इन सब को ट्राइ करते है मेरी सूपर ओपी स्वार्ड और अगर मैं किसी को भी इससे एक बार भी टच करूगा तो वो सीधे ही मर जाएगा विश्वास ने हो रा चलो एंडर ड्रेगन को मार के देखते है फिर पहले तो मैं अपना टेलिपोर्ट वाली पावर्ज यूज करता हूँ फिर चलते हैं अंडर वर्ड में और ये देखो हम आ चुके हैं अंडर वर्ड में और ये देखो हम आ चुके हैं अंडर ड्रेगन के बास तो चलो फिर उड़कर चलते हैं और इसे मारते हैं एंड येस हमें हमारी सभी पावर्ज वापस मिल चुकी है और अब हमारा एक इमिशन बचता है बैड्रॉक की केज में जाने का पर यद अगर मैं तो मैं सर्चता हूँ तो मुझे थोड़ा डर लग रहा है क्योंकि उस बैड्रॉक के केज में इस वर्ड का सबसे सूपर वाला बॉस है और वो काफी ज़दा पावरफुल है भाई मुझे तो जाने से डर लग रहा है पर कोई ना जाना तो पड़े गाई मैं पहले तो बैड्रॉक के केज के उपर गया और फिर मैंने अपनी सूपर स्वर्ड से उसे मारना शुरू कर दिया ओ भाई नीचे देखो मुझे इस वर्ड का पावरफुल माप दिख रहा है इस इस यर मोमेट